So hello everyone, welcome to Engineers Career Point platform. My name is Gurvinder. So आज का जो मेरा वीडियो है ये हिमाचल प्रदेश में जो HIMUDA में Assistant Engineer के लिए जो वैकेंसीज आउट हुआ है, स्पेशली civil ब्रांच के लिए चार वैकेंसीज, electrical के लिए एक वैकेंसी। तो ये मेरा वीडियो स्पेशली civil ब्रांच के स्टूडेंट्स के लिए है जो इसका एग्जाम प्रिपरेशन करना चाहते हैं। देखो, अगर मैं इसके एग्जाम पैटर्न की बात करूं तो आप लोगों को सभी को पता है इसमें Paper 1 है और Paper 2 है। Paper 1 जो ऑब्जेक्टिव आएगा आपका नॉन टेक्निकल पार्ट है, उसके अंदर इंग्लिश है, हिंदी है, हिमाचल जीके है और national and international current affairs से रिलेटेड और जनरल नॉलेज वाला पार्ट है। Paper 2 सब्जेक्टिव होगा and this is the first exam Himachal के अंदर इंजीनियरिंग डोमेन से जो पहला एग्जाम है जो सब्जेक्टिव होने वाला है। डाउट्स आ रहे हैं बच्चों के कि सर सिलेबस क्या होगा, सिलेबस वही होगा सारा का सारा, आपको पूरा इंजीनियरिंग अपने पढ़ना है। अब क्वेश्चन मार्क कहाँ पे रेज होता है कि सर अभी जो जल शक्ति विभाग में पेपर हुआ है उसमें तो सर इन्होंने चार पांच सब्जेक्ट से ही पूछा है सारा। देखिए वो बहुत rarest of the rarest chances होते हैं आ, क्योंकि वो वाटर से रिलेटेड डिपार्टमेंट है, दैट इज द रीजन कि उन्होंने वो डाल दिया, लेकिन अगर ऐसा नॉर्मली होता नहीं है, राइट। लेकिन इसे इसके लिए HIMUDA के लिए तो आपको सारा सब्जेक्ट ही प्रिपेयर करने हैं, सिलेबस वो जल्दी रिलीज भी कर देंगे और ये डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा जिसमें आपको पूरा सोल्यूशन को डिटेल में लिखना है। अब अगर मैं बताऊं कि भाई सब्जेक्टिव सर ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव की प्रिपरेशन में कहां पे डिफरेंस है, कोई डिफरेंस नहीं है। आपको क्वेश्चन होता था ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चंस हैं, चार ऑप्शंस हैं, आपको उसमें से राइट आंसर आइडेंटिफाई करना है। अब वो राइट आंसर कैसे आइडेंटिफाई किया उसको बस एक प्रोसीजरली लिख देना है, that is the only difference, right. दूसरा डिफरेंस कहां पे आएगा, यहां पे आपको चीजों को डिटेल में थ्योरी में लिखना पड़ेगा, डेरिवेशंस भी आ सकती हैं, उसके अंदर नहीं होता ऐसा, पूरा डिराइव करना है। अब जब डिस्क्रिप्टिव की बात होती है तो डिस्क्रिप्टिव में जब पेपर चेकिंग होती है ना तो उसमें दो चीजें देखी जाती हैं। मल्टीपल चॉइस में तो ये देखना है कि क्वेश्चन आंसर ठीक है या गलत है, सिंपल। लेकिन जब डिस्क्रिप्टिव आप लिखते हो वो आपका अप्रोच भी देखता है, आपने उसको किस तरीके से लिखा है, आपके राइटिंग स्किल भी उसके अंदर चेक होते हैं। क्योंकि जितना आप राइटिंग पार्ट पे इंप्रूवमेंट करेंगे, ठीक है आपको सर सोल्यूशन पता है, आंसर मेरे को पता है, लेकिन मैं उसको ढंग से लिख ही नहीं पाया, आपने पूरा इतना बड़ा पैराग्राफ बना दिया, राइटिंग भी अच्छी नहीं लिखी, पैराग्राफ बना दिया, किसी का दिल ही नहीं करेगा उसको सही मार्क्स देने का या उसको चेक करने का। तो अब आपको वहां पे टेबल्स यूज करने हैं, फिगर्स यूज करने हैं, फॉर्मूलाज यूज करने हैं, आपको पॉइंट पॉइंट की फॉर्म में चीजों को लिखना है जिससे आप एक्स्ट्रा मार्क्स गेन कर सकते हो, साफ साफ लिखना है। ये कुछ ऐसी चीजें हैं जिससे एक्स्ट्रा मार्क्स आपको मिलते हैं डिस्क्रिप्टिव के लिए। तो मैंने आपको डिफरेंस बता दिया कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव में कैसे प्रिपरेशन डिफरेंस है। दूसरा, अब अगर दिमाग में क्वेश्चन आ रहा है कि सर मेरे को क्या ओनली सब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रैक्टिस करने चाहिए, नहीं, आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करने चाहिए, क्योंकि Junior Engineer का जो एग्जाम होता है वो आपका ऑब्जेक्टिव होता है, राइट।
Junior engineer का एग्जाम जो होता है आपका ऑब्जेक्टिव होता है। तो अब बहुत कैंडिडेट ऐसे हैं जो ऑलरेडी मेरे को मतलब Engineers Career Point योरपीडिया की टीम के साथ जुड़ चुके हैं इस HIMUDA एग्जाम की प्रिपरेशन को लेके, जिसमें हम लोग दोनों अप्रोच रख रहे हैं टेक्निकल के अंदर, जिसमें ऑब्जेक्टिव का भी हम प्रिपरेशन हो रहा है, सब्जेक्टिव का भी हो रहा है, मतलब JE का भी आपका प्रिपरेशन हो रहा है, AE का भी प्रिपरेशन हो रहा है। और ये अगर आप अप्रोच लगा रहे हो तो हिमाचल के अंदर, सॉरी हरियाणा के अंदर जो वैकेंसीज आई हुई है आपकी irrigation and water resource department में 49 वैकेंसी, जिसमें आप एलिजिबल अप्लाई करने के लिए अंडर दी जनरल कैटेगरी, तो उसमें भी यही चीज है, उसमें प्रीलिम्स है, ऑब्जेक्टिव है, मेंस है, सब्जेक्टिव है। तो अगर आप कुछ इस तरीके से अपने आप को प्लान कर रहे हैं, जो कि मैंने आपको स्ट्रेटेजी भी दिया था कि आप लोग सभी हरियाणा का एग्जाम भरो, जिसमें आपका हिमाचल वाला पर्पस भी सॉल्व होगा, हरियाणा वाला पर्पस भी सॉल्व होगा। और हमने भी एग्जाम प्रिपरेशन को इसी तरीके से स्ट्रेटेजी बनाया है कि जिसमें हिमाचल और हरियाणा का दोनों का एक प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी मिक्स करके हम लोगों ने क्लासेस कर रहे हैं। ऑल्दो कि हिमाचल हिमाचल के कंपेरेटिवली अभी कम स्टूडेंट ज्वाइन किए हैं, लेकिन बहुत इसमें डाउट्स बहुत ज़्यादा थे स्टूडेंट्स के, इसी कारण से मैंने सोचा कि इसका एक वीडियो बना दूं कि आपको अप्रोच क्या रखना है और वो वाले एग्जाम को भी फिल करिए। मैं आपको हर किसी को बोल रहा हूँ, reason specially to the Himachal students, क्योंकि आप लोगों के लिए Assistant Engineer की इतनी ज़्यादा वैकेंसीज नहीं आती हैं, छोटा स्टेट है, कम पॉपुलेशन है, तो कम रिक्वायरमेंट्स हैं उस लेवल पे। तो इसी कारण से आप लोग एग्जाम भरिए। मान लो सपोज आपका सिलेक्शन हो गया, मान लो आप मेहनत किया, सिलेक्शन हो गया, अब भाई मेरे को तो सर हिमाचल में ही जॉब करनी है, मेरे को हरियाणा में नहीं ज्वाइन करना है, तो ये कोई रीजन थोड़ा ना है यार एग्जाम ना भरने का। एग्जाम तो तुम्हें भरने रहना चाहिए। डिसीजन लेना ज्वाइन करें या ना करें, जिस दिन सिलेक्शन हो जाएगा यार उस दिन लेना डिसीजन। अच्छा, दूसरा चीज़ है, जब आपका एग्जाम क्वालिफाई होते हैं, अदर एग्जाम क्वालिफाई होते हैं जो शायद आपके टारगेट एग्जाम नहीं होते हैं, उससे एक कॉन्फिडेंस मिलता है, आप मोमेंटम में चलते रहते हैं, आपका प्रिपरेशन चलता रहता है, जिससे कि आप ये चार वैकेंसीज निकली हैं, अगर आपका प्रिपरेशन लेवल अच्छा है तभी आप उस चार वैकेंसीज के लिए कंपीट कर पाओगे। अदरवाइज अगर आपका प्रिपरेशन लेवल अच्छा नहीं है तो कंपटीशन तो यार तुम्हें 49 में भी आएगा, चार में भी आएगा, राइट। तो जितना आप अपना प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखेंगे, अब अलग अलग एग्जाम भरते रहेंगे, तो उसका आप लोगों को बेनिफिट होगा। तो जो भी आप लोगों में से इंटरेस्टेड है, ऑल्दो कि जैसे मैंने आपको बताया, ऑल्दो मैं यहाँ पे लेट हूँ थोड़ा इन्फॉर्म करने के लिए, 10 दिसंबर से इसका ऑलरेडी बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसमें हम लोग पेपर वन, पेपर टू और आपका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों का अप्रोच फॉलो करेंगे। प्रिपरेशन हम लोग करवा रहे हैं। ओनली डिस्क्रिप्टिव का प्रिपरेशन करना है वो भी हो जाएगा, ओनली प्री पेपर वन का करना है वो भी है, कॉम्बिनेशन में करना है वो भी है, ओनली JE का करना है वो भी है, चारों कॉम्बिनेशन। मैंने इसका कल वीडियो भी बनाया था कि हमारे पास हर तरह के मॉड्यूल अवेलेबल हैं, बस आपको किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है ये आपका डिसीजन है कि आपको किस बैच के लिए ज्वाइन करना है। तो आप लोग जुड़ जाइए Engineers Career Point के साथ। बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, एक दो दिन का आपका मिस हुआ है वो हम रिपीट भी करवा देंगे, अदरवाइज वहाँ पे आपको रिकॉर्डेड भी मिल जाएगा। स्टिल अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप लोग मेरे को कॉल कर सकते हैं डायरेक्टली। कॉन्टैक्ट नंबर मेरा इसमें सब टाइटल में है, डिस्क्रिप्शन में है, वेबसाइट पे है, यूट्यूब पे है।
और आपको कोई और क्वेरी है, आप एग्जीक्यूटिव से और बात करना चाहते हैं डिटेल में, तो google form भी है डिस्क्रिप्शन में, तो उसको फिल कर दीजिए। और उसके बाद डिस्क्रिप्शन में एक लिंक भी अवेलेबल है जहां से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। असिस्टेंट एनवायरनमेंट इंजीनियर इज का भी मॉड्यूल चल रहा है, वो पूरा रिकॉर्डेड मॉड्यूल है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसका भी मैंने लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। कोई भी आपको स्टिल कोई क्वेरी रहता है आप लोग हमें रीच कर सकते हैं, कोई भी किसी तरीके की क्वेरी के लिए। बस मेरा एक सिंपल सा मैसेज आप लोगों को सभी को ये है कि जैसे मैंने और एग्जाम की वीडियो भी मैं डालता रहता हूं जिसमें आपको इन्फॉर्म करना कि क्या क्या वैकेंसीज आ रही हैं, सारे एग्जाम्स देखते रहो, लेकिन उन एग्जाम्स को देने से पहले एक बार अपना एक प्रिपरेशन वाला पार्ट कंप्लीट करिए। चाहे ऑफलाइन में हमारे पास चंडीगढ़ में आ जाइए, चाहे ऑनलाइन कर लीजिए, जैसे मर्जी वे से आप लोग कर सकते हैं, राइट। स्टिल कोई क्वेरी है आप मेरे को कॉल करिए। Thank you and all the best.